हेलो बच्चों, आज हम लोग class 10th का चैप्टर नंबर 5 arithmetic progression पढ़ने वाले हैं। इसके जो भी पहले चैप्टर है टेंथ में, जैसे कि वन टू फोर तक, और इसके बाद का जो भी चैप्टर है वो हम बाद में पढ़ेंगे। आज सबसे पहले हम लोग अर्थमेटिक प्रोग्रेशन पढ़ रहे हैं। कारण ये है कि जो वन टू फोर चैप्टर है वो ऑफलाइन क्लास में हो चुका है, तो जो भी बच्चे ऑफलाइन क्लास में पढ़ते हैं उनको आगे पढ़ने का मौका मिल जाएगा। और जो लोग मेरे वीडियो को देख रहे हैं, यदि उन्हें पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें कि आगे का आपको चाहिए, जो भी चैप्टर का वीडियो है, आगे का या पीछे का जो भी चाहिए। उसके बाद मैं बनाऊंगा, यदि आपको पसंद आएगा तो आगे मैं बनाऊंगा। तो चलिए आज चैप्टर मैं चालू करता हूँ, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। तो क्या होता है तो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि अर्थमेटिक प्रोग्रेशन किसे कहते हैं। अब होता क्या है कि बहुत सारा मैथमेटिकल सीरीज होता है, जैसे कुछ सीरीज, जैसे कि एक आप यहाँ देख सकते हैं, नीचे एक सीरीज यहाँ लिखा हुआ है जो आपको शायद दिख रहा हो तो यहाँ ध्यान से देखें, यहाँ एक सीरीज लिखा हुआ है, दिख रहा हो तो 45 है, 43 है, 45 है, 43 है, 41 है, फिर आपको 39 है, फिर 37 है, 35 है, 33 है, 31, इस तरह से डैश डैश आगे और भी नंबर आएगा। ऐसा ही सीरीज हम बना सकते हैं खुद से भी, नहीं तो आप यहाँ देखिए एक और छोटा सा यहाँ सीरीज लिखा हुआ है, eight thousand, eight five double zero, फिर नाइन थाउजेंड, फिर nine five double zero, nine five double zero, इसके बाद आ जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से बहुत सारे इसमें भी सीरीज लाइन से आ सकता है। और भी होता है, जैसे मान लीजिए मैं बना रहा हूँ, अगर यहाँ लिख दिया टू, यहाँ लिख दिया फोर, फिर एट, फिर सिक्सटीन, फिर थर्टी टू, इसके बाद और भी आ जाएगा। ठीक है, तो इस तरह बहुत सारे सीरीज होते हैं। इसमें से जो ये जो दो सीरीज है, जैसे कि ये वाला आप देख रहे हैं, इसके अलावा नीचे वाला ये जो, जो सीरीज जो आपके बुक का है, इन दोनों सीरीज में एक चीज़ कॉमन है। क्या कॉमन है? तो इसमें ध्यान से देखिए, इसमें हो क्या रहा है, दोनों सीरीज में एक फिक्स नंबर इंक्रीज हो रहा है, एक फिक्स नंबर इंक्रीज हो रहा है। जैसे इसमें देखिए 500 इंक्रीज हो रहा है, यहाँ भी, फिर यहाँ भी, है ना। इसके अलावा अगर मान लीजिए आगे आप जाएंगे तो यहाँ भी 500 इंक्रीज हो रहा है। उसी तरह से अगर नीचे वाले में आप देखें तो नीचे वाले में क्या हो रहा है, टू डिक्रीज हो रहा है, टू माइनस टू, है ना। इसके अलावा आप यहाँ देखिए, किसी भी दो में देखिए, अगल बगल देखना है, यहाँ भी माइनस टू, यहाँ भी माइनस टू, सब में माइनस टू माइनस टू क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। तो ऐसा सीरीज जिसमें एक फिक्स नंबर, एक फिक्स नंबर, फिक्स नंबर या तो इंक्रीज हो, इंक्रीज या डिक्रीज हो, डिक्रीज, ठीक है। ऐसा सीरीज जिसमें एक फिक्स नंबर इंक्रीज हो या डिक्रीज हो, ऐसे सीरीज को हम लोग एपी कहते हैं। ये बात आपको याद रखना है, जिसे हम अर्थमेटिक प्रोग्रेशन कहते हैं, ठीक है। और ये अर्थमेटिक जो प्रोग्रेशन, प्रोग्रेशन का मतलब होता है लगातार बढ़ता हुआ एक तरह का सीरीज, मैथमेटिकल सीरीज जो लगातार बढ़ता जाए। तो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन हम किसे कहेंगे? तो एक ऐसा सीरीज जिसमें एक फिक्स नंबर लगातार इंक्रीज या डिक्रीज कर रहा हो, ऐसे सीरीज को हम लोग क्या कहते हैं, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए अगर आप लोग को देखना हो तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, इसके बाद वाले स्लाइड में यहाँ पर एक डेफिनेशन लिखा हुआ है जिसे आप ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा। क्या लिखा हुआ पढ़िए, an arithmetic progression is, an arithmetic progression is a list of number in which each term is obtained by adding a fixed number to the preceding term except the first term. अब क्या है इसमें, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर आप लिख रहे हैं, जैसे मान लीजिए टू फाइव एट, ठीक है। इसके अलावा मान लीजिए यहाँ पर हम लिख दिए एलेवन, इसके अलावा मान लीजिए यहाँ पर हम लिख दिए फोर्टीन डैश डैश डैश। इसमें क्या हो रहा है, तो ये जो फर्स्ट सीरीज जो होता है ना अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में, इसका एक स्पेशल नाम होता है। सो मैं पहले मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि पहला जो नाम होता है, इसको फर्स्ट वाले को हम लोग बोलते हैं फर्स्ट टर्म। क्या बोलते हैं, फर्स्ट टर्म। पहले वाले का नाम दिया जाता है फर्स्ट टर्म, ठीक है। ऐसे ही हम बाकी का भी नाम दे सकते हैं, इसमें सेकंड टर्म, थर्ड टर्म, ये सेकंड हो जाएगा, third term, fourth term, fifth term, ठीक है। तो जितने भी इसमें ये नंबर होंगे, इन सभी नंबर को नाम दिया जाता है टर्म। क्या नाम दिया जाता है, टर्म, ठीक। कोई ना कोई ना कोई नंबर पे आएगा, जैसे कि पहला पा रहा है तो फर्स्ट टर्म, दूसरे पा रहा है सेकंड टर्म, ठीक है, थर्ड टर्म, फोर्थ टर्म, तीसरे पा रहा है तो थर्ड टर्म, चौथे पा रहा है तो फोर्थ टर्म, इस तरह से टर्म नाम दिया जाता है। पहला वाला जो फर्स्ट टर्म होता है, इसके लिए स्पेशल लेटर का प्रयोग करते हैं जिसे स्मॉल ए से डिनोट किया जाता है, ठीक है। इसके बाद, इसके बाद ठीक है, तो ये आपको याद रखना है कि फर्स्ट जो टर्म होता है उसे ए से डिनोट किया जाता है, ठीक है। और बाकी टर्म को भी लिखने का तरीका है, लेकिन सबसे पहले हम लोग कुछ चीज़ें सीखेंगे, उसके बाद देखा जाएगा बाकी टर्म को कैसे लिखा जाता है। तो चलिए हम इसको पढ़ते हैं। इसमें लिखा हुआ है arithmetic progression is a list, is a list of number in which each term is obtained by adding a fixed number. जैसे देखिए अगला टर्म अगर आपको यहाँ पर चाहिए तो पीछे वाले में प्रीसीडिंग टर्म इसको बोलते हैं। पीछे वालों क्या बोलते हैं इसको, जैसे मान लीजिए इसमें आपको फाइव लाना है तो पीछे वाला यानी कि टू जो होगा पीछे वाला प्रीसीडिंग टर्म, नेक्स्ट टर्म आपको फाइव हो जाएगा। तो इसमें एक फिक्स नंबर यानी कि थ्री ऐड करें। फिर फाइव में अगर आप एट लाना चाहते हैं इसमें भी थ्री ऐड करें, फिर इसमें भी थ्री ऐड करें, थ्री थ्री ऐड करते जाएंगे तो एक फिक्स नंबर हम ऐड करेंगे तो उसके नेक्स्ट टर्म मिलता है, नेक्स्ट टर्म मिलता है। अगर इसमें मान लीजिए इसमें हम थ्री ऐड करेंगे तो इसका नेक्स्ट टर्म मिलेगा जैसे सेवेंटीन, इसमें भी थ्री ऐड करेंगे तो इसका नेक्स्ट टर्म मिल जाएगा ट्वेंटी। ठीक तो ठीक है, तो इस तरह से लगातार हम लोग सीरीज को प्राप्त करते जाते हैं। तो कुछ बातें हैं जो आपको याद रखना है, जो इम्पोर्टेंट है, तो चलिए हम लोग उसको देखते हैं बारी बारी से एक नया स्लाइड लेकर के ये सब क्या लिखा हुआ है, चलिए आगे देखते हैं। तो हमें अब क्या याद रखना है, जैसे मान लीजिए एक क्वेश्चन ले लूँ पहले मैं, ये टू है ना, इसमें ले लीजिए फोर सिक्स एट टेन, इस तरह से आगे ये जाते जाएगा। ये हमारा एक एपी है। तो सबसे पहले क्वेश्चन जो एग्जाम में आता है वो ये आता है कि बताइए ये एपी है कि नहीं। तो इसको चेक करने का क्या उपाय है, आपको क्या करना है, इन दोनों को, दो दो को जो अगल बगल है, देख रहे हैं ना सबको अगल बगल, सब अगल बगल वाले को आपको करना है सब्ट्रैक्ट, यानी यहाँ क्या करना है आपको घटाना है, घटाना है, ठीक है, यानी सब्ट्रैक्ट करना है, सब्ट्रैक्ट करना है, सब्ट्रैक्ट। यदि हम सब्ट्रैक्ट करते हैं और सब्ट्रैक्ट करने पर सब इक्वल आ जाए, जैसे इसमें अगर सब्ट्रैक्ट करेंगे फोर फर्स्ट वाले में, इसमें, इसमें अगर करते हैं तो फोर माइनस टू, पीछे वाले में समय से आगे वाले को घटाना, फोर माइनस टू तो टू आ जाएगा, यहाँ भी टू आ जाएगा, यहाँ भी टू आ जाएगा, फिर यहाँ भी टू आ जाएगा, ठीक है, सब में टू टू टू। यदि ये सभी जगह का डिफरेंस, सभी जगह का डिफरेंस यदि इक्वल आए, इक्वल आए तो एपी होगा, एपी होगा, वरना एपी नहीं होगा। इस बात को आपको ध्यान रखना है। तो हर जगह का डिफरेंस हम निकालें और देखें टू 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 आ गया, तो यानी कि हमारा जो ये दिया हुआ है सीक्वेंस है ना, ये क्या हो जाएगा, एपी हो जाएगा, ठीक है, ये आपको याद रखना है।
ठीक है, और क्या कहा जाता है कि जो डिफरेंस हम निकाल रहे हैं, इस डिफरेंस का नाम दिया जाता है कॉमन डिफरेंस। डिफरेंस का नाम क्या देते हैं? कॉमन डिफरेंस। ये इंपॉर्टेंट टर्म है, याद रखना है आपको। कॉमन डिफरेंस, डिफरेंस बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसको हम लोग डिनोट करते हैं स्मॉल डी से। ये इंपॉर्टेंट टर्म है जो आपको याद रखना है। अगर ये याद रखेंगे आप तब जा कर के आगे का इक्वेशन समझ में आएगा। और अभी पिछले वाले स्लाइड में हम लोग क्या देखे थे, ये पहला जो टर्म था, है ना, यानी ये जो फर्स्ट वाला जो टर्म हम लोग लिखे हुए हैं, है ना, इसका, इस फर्स्ट वाले टर्म को एक नाम दिए थे। क्या नाम दिए थे? फर्स्ट टर्म को हम बोलते हैं ए, स्मॉल ए, ये आपको ध्यान रखना है। और जो भी डिफरेंस आ रहा है, सब डिफरेंस का नाम हम क्या दिए हैं? डी। जिनको घटा रहे हैं कॉमन डिफरेंस को क्या नाम दिए? डी। ठीक है, अब चलते हैं हम लोग अगले स्लाइड पे। तो अब क्या होगा कि अगर हमें क्वेश्चन दिया जाएगा तो क्वेश्चन में क्या पूछा जाएगा, तो क्वेश्चन जैसे हम ले लेते हैं क्वेश्चन कि फर्स्ट वाले जो टर्म को, फर्स्ट वाले टर्म को जैसे हम लोग यहाँ पर लिए three five seven nine eleven, ठीक है, तो ये पहला टर्म था तो इसको हम डिनोट किए ए से। देखिएगा इंपॉर्टेंट है, ये लाइन इंपॉर्टेंट है। और इसमें हम इसको घटाएं तो यहाँ एक जो आया D, common difference, D is equal to कितना हो जाएगा, तो फाइव माइनस फाइव में से थ्री को सब्ट्रैक्ट करेंगे टू, फिर इसको घटाएंगे तो एक और डी, फिर इसको घटाएंगे तो एक और डी, फिर इसको घटाएंगे तो एक और डी। देखते रहिए, एक बड़ा इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, हाँ ना, हर जगह डी का वैल्यू बराबर है टू, यहाँ भी टू, यहाँ भी टू, हर जगह बराबर आएगा, ठीक है, वो अलग बात है। तो अब हम क्या लिख रहे हैं इस इक्वेशन के लिए, इस एपी के लिए, एपी के लिए, है ना, एक जनरल, जनरल फॉर्म लिख रहे हैं इस एपी के लिए। क्या लिखेंगे, तो फर्स्ट वाले के लिए तो ए लिखेंगे। अब इसको ध्यान से देखिए, इसको आप ध्यान से देखिए, इसमें क्या है कि इस ए में, इस ए में यदि हम इस डी को ऐड करेंगे तब हमें ये फाइव मिलेगा। देखिए थ्री है, थ्री में टू ऐड करेंगे तो फाइव मिल गया, ठीक है। तो यानी कहने का मतलब ये वाला कहलाता है सेकंड टर्म, ये वाला सेकंड टर्म कहलाता है। सेकंड टर्म अगर लाना है तो इस फर्स्ट वाले में हमें एक डी को जोड़ना पड़ रहा है, तो यानी सेकंड टर्म लाने के लिए हमें ए प्लस डी करना पड़ता है, ठीक है। वही अगर हम आपसे बोलें कि अगर आप लोग थर्ड टर्म को लाइए, थर्ड टर्म को, ये वाला है थर्ड टर्म, इसको चाहिए, तो देखिए ये ए है, ए में एक डी जोड़ेंगे तो ए में एक डी जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, ए प्लस डी यानी कि थ्री प्लस टू हो गया फाइव, एक और डी जोड़ दीजिए यानी दो डी जोड़ेंगे तो यानी फाइव प्लस टू तो क्या मिल गया सेवन। तो यानी कहने का मतलब हम अगर थर्ड टर्म लिखना चाहें तो A plus D plus D ये लिखेंगे। वैसे ही अगर मान लीजिए आपको, तो इसको हम A plus D plus D को क्या लिख सकते हैं, तो A plus two D, D plus D क्या हो जाएगा टू डी, ठीक है। वैसे ही मान लीजिए अगर आपको बोला जाए कि फोर्थ टर्म, सॉरी हाँ फोर्थ टर्म, ये तो फर्स्ट टर्म हो गया, ये सेकंड टर्म हो गया, ये थर्ड टर्म हो गया। अब हमें बोला जाए कि ये फोर्थ टर्म, फोर्थ टर्म को लिखिए, ये फोर्थ टर्म इसको, तो इस फोर्थ टर्म को कैसे लिखेंगे, तो फोर्थ टर्म में भी ध्यान से देखिए, एक ए फिर डी डी डी, तीन डी, तो हम क्या लिखेंगे, तो इसको लिखेंगे A plus D plus D plus D. तो यहाँ से तीन डी को अगर ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा ए प्लस थ्री डी। तो यहाँ हम ध्यान से देख रहे हैं कि यहाँ पर एक जनरल सीरीज बना, क्या बना, फर्स्ट टर्म के लिए ए, सेकेंड टर्म के लिए प्लस डी, थर्ड टर्म के लिए plus two D, fourth term के लिए प्लस थ्री डी। ऐसे ही हमें कोई भी टर्म अगर पूछेगा तो एक डी हमें कम लेना है, एक डी कम लेना। जैसे मान लीजिए हमसे पूछता कि फिफ्टीथ टर्म, फिफ्टीथ टर्म, पचासवां टर्म हमसे पूछता, तो हम क्या लिखते हैं, तो A plus forty nine D, ठीक है। तो जो टर्म हमें कहेगा निकालने के लिए कोई भी टर्म, तो हमें उसमें से एक सब्ट्रैक्ट कर लेना है, बाकी टर्म आ जाएगा। बाकी ये जनरल जो इक्वेशन आपको ये लिखाया गया है, जैसे मान लीजिए अगले स्लाइड पर हम इसको लिखना चाहें तो जनरल सीरीज को तो क्या लिखेंगे, तो जनरल में आपको लिखा जाएगा कि एक है ए, मान लीजिए एक है ए, ए, अगला हो जाएगा ए प्लस डी, फिर उसका अगला हो जाएगा ए प्लस टू डी, फिर उसके अगला हो जाएगा ए प्लस थ्री डी, फिर उसके अगला हो जाएगा ए प्लस फोर डी, है ना। तो इस तरह से हम आगे dash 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 general series में हम लोग लिखते चले जाएंगे। तो इससे बहुत सारा क्वेश्चन बनता है जिसका आपको ध्यान रखना है, है ना। इसमें बहुत सारा क्वेश्चन बनता है एपी का, ठीक है। तो हम देखते हैं आगे अगर कोई क्वेश्चन दिया हो तो आपको बना। तो देखिए ये रहा एक क्वेश्चन, है ना, फाइंड द मिसिंग टर्म दे दिया। जब भी इस तरह का क्वेश्चन देता है तो ये जो ऊपर में हम आपको जनरल इक्वेशन लिखवाए हैं यही यूज आता है, ये ऊपर वाला जो भी जनरल इक्वेशन है ये यूज आता है। तो चलिए इस क्वेश्चन को सबसे पहले आप लोग ट्राई कीजिएगा, वीडियो को रोक करके ट्राई कीजिएगा कैसे बनाना है।
ठीक है, चलिए लेकिन मैं बता रहा हूँ, है ना, बाकी आप एक बार अपना से ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए इस तरह क्वेश्चन कैसे बनाते हैं। मान लीजिए ये फर्स्ट टर्म हम जानते हैं, फर्स्ट टर्म है, क्योंकि ये जब एपी बताए हैं हम तो एपी में क्या बोलेंगे, ये पूरा एपी है, तो एपी में ये जो फर्स्ट वाला होता है इसे हम ए से डिनोट करते हैं फर्स्ट टर्म को। तो सेकेंड टर्म को क्या लिखेंगे, तो ए प्लस डी लिखेंगे, ये भी बताए हैं, एक कम लिखना है। थर्ड टर्म को क्या लिखेंगे, तो ए प्लस टू डी लिखेंगे, ठीक है। और ये फोर्थ टर्म को क्या लिखेंगे, तो ए प्लस थ्री डी लिखेंगे। इसी से हमारा क्वेश्चन बन जाएगा। अब इसमें क्या है, ए का वैल्यू दिया हुआ है सेवन, ए का वैल्यू आपको सेवन दिया हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले हमें डी निकालना है, तो जो भी गिवन इक्वेशन रहेगा, इस बात का आपको ध्यान रखना है, जो भी गिवन इक्वेशन रहेगा, जैसे मान लीजिए कि ये वाला दिया हुआ है हमको, सॉरी इक्वेशन बोल रहा हूँ मैं, मतलब जो भी गिवन टर्म दिया रहेगा, एक ये टर्म दिया हुआ है, एक ये टर्म दिया है, दोनों टर्म से हम डी को आराम से निकाल सकते हैं। जैसे कि इसमें ए का वैल्यू आपको सेवन दिया हुआ, इस ए का वैल्यू को इसमें डालिए, इसका आंसर कितना दिया हुआ है तेरह। जैसे मान लीजिए इसको हम सॉल्व करते हैं यहाँ ला करके, यहाँ पे ले आकर सॉल्व करते हैं, देखिए ध्यान से इसको। तो जैसे इसमें है A plus two D is equal to तेरह, थर्टीन, ठीक है। तो यहाँ सॉल्व करेंगे तो ए का वैल्यू हमको यहाँ पता है, यहाँ पे, यहाँ पे ए का वैल्यू कितना दिया सेवन, तो इस सेवन को हम यहाँ ले आएंगे तो seven plus two D is equal to thirteen, ठीक है। तो यहाँ से आ जाएगा two D is equal to thirteen minus seven, ठीक है, क्योंकि थर्टीन को इधर ले जाएंगे, इस साइड ले जाएंगे तो माइनस में चला जाएगा। तो यहाँ से आ गया two D is equal to six, तो यहाँ से D is equal to, sorry sorry यहाँ पर आपको मिस्टेक हो गया है ना, तो two D is equal to यहाँ से आपको क्या निकल जाएगा, यहाँ से आप निकालने का प्रयास करेंगे तो यहाँ से आपको D is equal to three आ गया, इस डिवाइड कर देंगे टू को ले जाकर के सिक्स में। अब ये जो d is equal to three आया, इससे हम बाकी टर्म निकाल सकते हैं। जैसे इसमें क्या करना है, एक जगह पर, एक जगह पर आप ध्यान से देखिए, एक जगह पर क्या दिया हुआ है सेवन प्लस थ्री डी, यानी कि थ्री इंटू डी का हम निकाले हैं थ्री, थ्री में मल्टीप्लाई कर देंगे तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन प्लस सेवन, मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा नाइन प्लस सेवन सिक्सटीन, यहाँ फिल कर देंगे, ठीक है ना, ये हो जाएगा आपको नाइन और प्लस सेवन सिक्सटीन, ये आंसर आ जाएगा। वैसे ही अगर हमको ये चाहिए तो ए का वैल्यू आपको सेवन प्लस डी, डी का वैल्यू हम लोग अभी कितना निकालें थ्री, दोनों को ऐड कर देंगे तो यहाँ से आ जाएगा टेन, तो ये हो गया आपका टेन। तो ये क्वेश्चन था आपको, अगर इस वैरायटी का क्वेश्चन अगर आता है एग्जाम में तो हमें ये ऊपर वाला इक्वेशन याद रखना है, इसी से सॉल्व होगा, ये इम्पोर्टेंट है।
अब देखो स्टूडेंट, ये क्वेश्चन दिया हुआ, अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे हम लोग, ठीक है। पढ़ते हैं इस क्वेश्चन को। दिया हुआ है आपको एट सिक्स है ना, इसके फोर टू, ठीक है, ये एपी है। In this given AP find twenty term, हमसे बीसवा टर्म मांगा है, तो निकालने का तो तरीका आप लोग को पता है। बीसवा टर्म निकालना हो तो ए प्लस नाइनटीन टी, जो भी टर्म हमें निकालना हो तो उसमें एक कम लेते हैं, माइनस वन, मतलब बीस है तो उन्नीस ले लिए, उन्नीस टी। और आपको ये पता है कि फर्स्ट वाला जो होता है इसको हम लोग बोलते हैं ए, ठीक है। और बाकी अगर मान लीजिए अगर आपको निकालना है इसका डी, तो इसमें से इसको घटा लीजिए, है ना, यानी कि हमेशा आगे वाले में से पीछे वाले को सब्ट्रैक्ट करेंगे, या सिक्स में से एट को घटाएंगे तो घटा करके हम निकाल लेंगे तो वहाँ से हमारा डी निकल जाएगा। तो डी निकालेंगे तो बताइए six minus D is equal to क्या लिखेंगे, सिक्स माइनस एट, यानी आ गया माइनस टू, डी मिल गया माइनस टू। ए आपको यहाँ पर पता है, ए आपको कितना दिया हुआ है, एट, ठीक है। तो हम यहाँ पर वैल्यू रखेंगे तो ए के जगह पे ये जो ए है इसके जगह पर हम एट रखेंगे यहाँ से ऊपर से, और इसके अलावा प्लस आपको यहाँ से नीचे वाले से डी का वैल्यू जो निकाल के हम लोग रखे हुए हैं उसको भर देंगे। तो ये हो गया एट प्लस नाइनटीन, और डी के जगह पर हम लोग यहाँ लाए हैं माइनस टू, तो इंटू में माइनस टू भर देंगे। तो जैसे ही जब इसको हम लोग भरेंगे तो यहाँ से आ जाएगा एट, है ना, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा आपको प्लस में minus nine sorry thirty eight, ठीक है। तो फिर यहाँ पर अगर आप घटाइएगा इसको तो प्लस माइनस माइनस, तो eight minus thirty eight is equal to minus में थर्टी, यहाँ से आंसर मिल गया आपको, यानी कि ये माइनस थर्टी आपका आंसर हो जाएगा। कौन सा टर्म, ये ट्वेंटी टर्म निकल गया हमारा। अब क्या होता है, कई बुक में एनसीईआरटी में भी ये चीज़ें दिया हुआ है कि इसके लिए आपको टर्म निकालने के लिए कोई भी टर्म अगर निकालना हो तो उसके लिए क्या किया है ना कि आपको बता दिया है कि एक फार्मूला बता दिया। जैसे मान लीजिए कि हम लोग ये लिख रहे थे, अभी कुछ देर पहले ये लिख रहे थे कि मान लीजिए अगर ये बीसवा टर्म निकालना है, बीसवा ट्वेंटीथ टर्म, तो ट्वेंटी टर्म के लिए हम लोग ये बातें लिख रहे थे ना कि ए प्लस नाइनटीन डी, ठीक है। तो उसमें एक फार्मूला बना दिया, जैसे टर्म बीसवा टर्म के लिए हम लोग लिखते हैं इस तरह से ए ट्वेंटी, एन में लिखता है, आर एस अग्रवाल के बुक में लिखता है टी ट्वेंटी, नीचे ऐसे जो भी निकालना हो तो टर्म को लिखने का ये तरीका है, ठीक है। इज इक्वल टू, इसके लिए फॉर्मूला क्या बना दिया, इसको ध्यान से अगर आप लोग देखिएगा तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं ना, A plus twenty minus one और ब्रैकेट में डाल के ये हो जाएगा डी, ठीक है, फार्मूला हो गया। तो फार्मूला यहाँ पर बीस के जगह पर कुछ भी हो सकता है। जैसे मान लीजिए एन टर्म हमको निकालने के लिए बोल दिया है, एनथ टर्म, एनथ टर्म, ठीक है ना, कि बताइए एनथ टर्म, एनथ टर्म का आपको क्या होगा, एनथ टर्म पूछती है, एनथ टर्म। इस कंडीशन में हम लोग क्या लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे A N is equal to यहाँ पर ए प्लस है ना N minus one into D. ये हो गया एक फार्मूला जो कोई भी टर्म अगर हमें निकालने के लिए देगा तो ये फार्मूला बन गया, है ना, इसको स्टार लगा देते हैं। ये एक इम्पोर्टेंट फार्मूला बन गया जहाँ से आपको एग्जाम में पूछता है क्वेश्चन। ये फार्मूला भी डायरेक्ट पूछ लेता है, इसलिए आपको इस फार्मूला को ध्यान रखना है। है वही चीज़ जो हम लोग ऊपर ये पढ़े हैं वही चीज़ है, बस लिखने का तरीका बदल गया। इसको इसे लिखने से फ़ायदा क्या हुआ, इसको ऐसे लिखने से फ़ायदा ये हुआ कि मान लीजिए यहाँ पर जो भी यहाँ पर नंबर होगा वही यहाँ पर आएगा, है ना, इसमें घटाने की कोई ज़रूरत नहीं है इस फार्मूला में। आपको जो भी याद हो जाए, अगर ऊपर वाला ये याद हो जाए तो उससे भी काम चल जाएगा। तो आज के लिए हम इतना ही रहने देते हैं, बाकी हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में आगे का एपी पढ़ेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। आप लोग ये रिवाइज करें, बढ़िया से इसका क्वेश्चन बनाएं। हम प्रयास करेंगे कि अगले लेक्चर में दो तीन क्वेश्चन और इसमें बनवा दिया जाए, और हम आगे जो भी लेक्चर होगा उसमें प्रयास करेंगे एनसीईआरटी का मैक्सिमम क्वेश्चन बनवा दिया जाए। तो आज के लिए काफ़ी है, ठीक है। जय हिंद, जय।